बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है 10th Chemistry का वाटर वाले चैप्टर से रिलेटेड है और बड़ी important definition soft water and hard water. ये एक इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है पेपर में। बाज़ औक़ात ये एक ही क्वेश्चन के अंदर दोनों डेफिनेशन पूछ ली जाती हैं कि what is hard water and soft water, या define hard water and soft water, या what is difference between hard water and soft water. आज हम पढ़ेंगे कि hard water क्या होता है, soft water क्या होता है और इसकी काजेज ऑफ हार्डनेस के बारे में डिस्कस करेंगे कि इसकी Chemistry क्या है, क्यों वाटर हार्ड हो जाता है। अमूमन ये लफ्ज़ हार्ड और soft से मुराद हम ये लेते हैं कि कोई जो चीज़ soft होगी तो हमारे हाथ को फील करने में वो उसको हम soft बोलेंगे और जो हार्ड है उसको हार्ड बोलेंगे। जबकि Chemistry की सेंस में ऐसा नहीं है। Chemistry की सेंस में अगर किसी, जैसे वाटर की मिसाल है, वाटर के अंदर अगर कोई अनवांटेड कोई और केमिकल्स ऐड हो जाएं जो उसकी प्योरिटी को डिस्टर्ब करें, हम कहते हैं वो वाटर हार्ड हो गया। अगर वो उसमें से उन चीज़ों को मिनिमाइज़ कर दिया जाए, हम कहते हैं वाटर soft हो गया। इसकी छोटी सी निशानी है जी soft water की। Soft water क्या होता है जी? Soft water is that water which produces good lather with soap. Soft water की यह निशानी है कि अगर हम उसको पानी के अंदर हल करें, उसको थोड़ा सा शेक करें, तो वो बहुत अच्छी झाग पैदा करता है। प्रोड्यूसेस पैदा करता है, गुड अच्छी, लेदर मीन यानी उसकी झाग, जो हम जैसे सर्फ वगैरह से आप या साबुन वाली, वाली जो झाग बनती है ना, बहुत अच्छी उससे झाग बन जाती है। तो ऐसे वाटर को हम बोलते हैं कि ये कौन सा वाटर है, soft water. इसी तरह hard water का क्या टेस्ट होगा जी, वो इसके बिल्कुल उलट है। Hard water इसी डेफिनेशन, अगर आप soft water की डेफिनेशन याद कर लेते हैं तो हार्ड की सिर्फ उसकी आपने नेगेटिव बना देना है। जैसे इंग्लिश में आप नेगेटिव सेंटेंसेस बना देते थे ना, वही कुछ। अब यहाँ था जी soft water is that water which produces good lather with soap. जब हार्ड की लिखेंगे हम कहेंगे hard water, hard water is that water which, अब इसका नेगेटिव बनाना है, which does not produce, which does not produce good lather with soap. अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट बात, जब बच्चे पेपर में ये डेफिनेशन लिख के आते हैं, हमने अक्सर देखा है वो ये आखिरी वर्ड जो है विद सोप ये भूल जाते हैं। भाई सोप के साथ ही तो उसकी डेफिनेशन कंप्लीट होती है, अकेले पानी के साथ थोड़ा, पानी पानी के साथ थोड़ा झाग बना देगा, झाग किसके साथ बनाएगा, सोप डालेंगे ना। ये मेजॉरिटी केसेस में हमने देखा है बोर्ड के पेपर्स में जब पेपर मार्क हो रहे होते हैं, डेफिनेशन में बच्चा जल्दी में soft water is that water which make the produces good lather, किसके साथ, आगे साइलेंट है यानी लिखते ही नहीं, लफ्ज़ भूल जाते लिखना, तो वो क्रॉस हो जाती है डेफिनेशन, जीरो मार्क्स मिलता है।
तो आपने ये लिखना बहुत ज़रूरी है कि साबुन के साथ जिस पानी के अंदर हम साबुन डालें बहुत अच्छी झाग पैदा हो, हम कहते हैं ये Soft water है। और जिस पानी के अंदर हम, अ, साबुन डालें और अच्छी झाग पैदा ना हो, बल्कि वो पानी जो है, जो सो-, सोप है वो फिटकियों में बढ़ जाए, उसके ऊपर प्रेसिपिटेट से बन जाए, तो हम कहेंगे ये वाटर क्या है जी, hard water है जी। अब hard water के काजेज़ क्या हैं, ये एक क्वेश्चन आ जाता है कि what are the causes of hardness of water, causes of hardness of water के उसके असबाब क्या हैं, क्यों वाटर जो है वो हार्ड हो जाता है। देखें जी, जब बारिश होती है, the rain water while coming down absorb carbon dioxide. अगर हम इसको थोड़ा सा यूँ देखें, सपोज ये हमारे जो हैं स्काई है, स्काई के ऊपर क्या होते हैं जी, क्लाउड्स होते हैं। जब बारिश होती है तो क्लाउड से क्या आता है जी, बारिश आती है जी, रेन, ठीक है जी।
बारिश
अब हमारी, ये हमारी अर्थ है, फिज़ा के अंदर कौन सी गैस मौजूद है जी?
Carbon
अब ये वाटर जो है, ये वाटर आ रहा है ऊपर से, रेन वाला वाटर आ रहा है जी, हम कह रहे हैं एच टू ओ। रास्ते में आते हुए इसको एटमॉस्फेयर से क्या मिल गई जी, carbon dioxide gas मिल गई।
CO2
अब ये वाटर क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। वाटर जब कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है तो वो एब्जॉर्ब कार्बन डाइऑक्साइड वाला जो वाटर है नीचे अर्थ पे पहुंच जाता है, यानी ज़मीन पे पहुंच जाता है। अब ज़मीन के अंदर, ज़मीन का ये जो बेड्स हैं, ये जो ज़मीन की तहें हैं, इनके अंदर मैग्नीशियम और कैल्शियम के कार्बोनेट्स होते हैं, यानी M G C O three, C A C O three, इस तरह के कुछ साल्ट्स मौजूद होते हैं। ये वो absorbed water of carbon dioxide वाला जो एब्जॉर्ब वाटर है, जिस जो वाटर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब हुई हुई है, जब वो ज़मीन के बेड्स इन तहों से गुजरता है तो वो इस M G C O three यानी मैग्नीशियम कार्बोनेट या ये वाला जो अगर इसके सामने कैल्शियम कार्बोनेट आ गया उसके साथ रिएक्ट करके एक नया कंपाउंड बना देते हैं। वो क्या बन जाता है जी, ये बन जाएगा M G magnesium H C O three, magnesium bicarbonate. और अगर कैल्शियम उसको मिल गया तो वो बना देता है C A H C O three twice, यानी मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट। तो इसको जो है हम ट्वाइस में लिख दें क्योंकि कैल्शियम और मैग्नीशियम की वैलेंसी टू होती है। वेरी सिम्पल, आसमान से पानी आया, रास्ते से क्या मिल गई उसको, carbon dioxide.
carbon dioxide नीचे मैग्नीशियम
पानी जो है ज़मीन पे पहुंच गया, ज़मीन की तह के अंदर एब्जॉर्ब होना शुरू हुआ, मट्टी की तहों के अंदर मैग्नीशियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट मौजूद है, उसके साथ उसने रिएक्ट किया तो क्या प्रोडक्ट बन गया, magnesium bicarbonate and calcium bicarbonate.
calcium bicarbonate.
ये वाले जो कंपाउंड्स हैं मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट और कैल्शियम बाइकार्बोनेट, ये वाटर को हार्ड बना देते हैं। ये वाटर के अंदर सॉल्युबल होते हैं। वाटर के अंदर क्या हो जाते हैं? सॉल्युबल। इससे पहले ये जो मैग्नीशियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट इनसॉल्युबल होता है, लेकिन इस कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से वो वाटर के अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है और नया प्रोडक्ट क्या बन जाता है जी? Magnesium bicarbonate and calcium carbonate. ये वाटर के अंदर सॉल्युबल होता है। मुमकिन है हमें दो गिलास पानी के दिए जाएं, एक के अंदर मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट सॉल्युबल है, दूसरे के अंदर नहीं, हमें पता ही नहीं लगेगा, देखने से हमें पता नहीं चलेगा, टेस्ट करने से पता चलेगा कि इसके अंदर मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट है या नहीं। क्यों? सॉल्युबल है, उसके अंदर सॉल्व हो गया। जैसे आपको दो गिलास पानी के दे दिए जाएं शीशे वाले या बीकर्स, आप एक के अंदर आधा चम्मच नमक डिजॉल्व कर लें, दूसरे के अंदर ना करें, बज़ाहिर देखने में पता नहीं चलेगा कि किसके अंदर नमक डिजॉल्व किया हुआ किसके अंदर नहीं किया हुआ, वो तो आप टेस्ट करके चेक कर सकते हैं। इसी तरह बज़ाहिर अगर पानी में देखें तो जिस मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट और कैल्शियम बाइकार्बोनेट डिजॉल्व होता है, लेकिन हमें पता ही नहीं चलता। हमारे घरों में अक्सर जो हमारे यहाँ वो hard water होता है, कभी हम जब गिलास में, जग में, किसी बर्तन में उसको भरते हैं, पता ही नहीं चलता हमारे कि उसके अंदर मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट है या नहीं। हाँ, अगर वो इनसॉल्युबल होता तो वो नीचे बॉटम में बैठ जाता, हमें पता चल जाता। तो इस तरह जो है वाटर जो है हार्ड होता है, हार्डनेस की ये रीज़न है। अब इसी को हम आपकी बुक में बिल्कुल मैंने वही वाली वर्डिंग लिखी है जो आपकी बुक में है एज it is, ताकि आप लोगों को याद करने में आसानी हो। The rain water, बारिश का पानी, वाइल कमिंग डाउन, जब वो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा होता है, क्या होता है जी? एब्जॉर्ब, अपने अंदर जज्ब कर लेता है। क्या जी? कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सी गैस जी? कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू गैस। फ्राम कहाँ से? एटमॉस्फेयर। जब ऊपर से बारिश का पानी आ रहा होता है, फिजा के अंदर से, हवा के अंदर से वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। The water mixed with carbon dioxide, वो वाटर जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स हो गई है, when passed, जब गुजरता है, थ्रू the beds, beds का मतलब वो ज़मीन की जो तहें हैं उनसे गुजरता है, ऑफ सॉइल, मट्टी से या ज़मीन से, कन्वर्ट्स, चेंज हो जाता है। किसमें? Insoluble carbonates of calcium and magnesium. कि इनसॉल्युबल जो कैल, ये देखें, ये वाला जो मैग्नीशियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट, ये इनसॉल्युबल होते हैं वाटर में, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंस की वजह से किस में कन्वर्ट हो जाते हैं जी? Pass through the, uh, converts insoluble carbonates of calcium and magnesium into soluble bicarbonates. ये कार्बोनेट्स हैं, ये जो इस वक्त दिए गए हमें, ये कार्बोनेट्स हैं, कार्बोनेट्स, और ये वाले जो हैं ये क्या हैं जी? बाइकार्बोनेट्स हैं। तो वो जो इनसॉल्युबल मैग्नीशियम कार्बोनेट या कैल्शियम कार्बोनेट है, कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से वो सॉल्युबल यानी पानी के अंदर हल हो जाते हैं, हमें नज़र भी नहीं आते, वो उसमें कन्वर्ट हो जाते हैं।
It may also dissolve, इसके अलावा ज़रूरी नहीं है कि कार्बोनेट्स और बाइकार्बोनेट्स ही हों, इसके अलावा क्लोराइड्स या सल्फेट्स वगैरह, किसके, कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट्स या क्लोराइड्स वगैरह भी इसमें एडअप हो जाते हैं, जिसकी वजह से वाटर की जो क्वालिटी है वो डिस्टर्ब होती है और वो वाटर हार्ड हो जाता है। अगर हम इसको हम केमिकली जो है केमिकल इक्वेशन की फॉर्म में देखें तो वेरी सिंपल, आपकी बुक में तो पहले कैल्शियम कार्बोनेट लिखा हुआ, फिर कार्बन डाइऑक्साइड, फिर वाटर। मैं कहता हूँ आप याद रखने के लिए, स्टूडेंट्स को याद रखने के लिए आप बिल्कुल उसी तरह याद रखें। पानी सबसे पहले ऊपर से पानी आता है, आप पहले वाटर लिख लें जी, ये एच टू ओ, फिर रास्ते में उसको क्या मिली, कार्बन डाइऑक्साइड। फिर जब वो ज़मीन पे पहुंची, ज़मीन की सॉइल के अंदर अब्जॉर्ब हुई, तो सॉइल के अंदर से उसको क्या मिला,
Magnesium carbonate and calcium
मैग्नीशियम कार्बोनेट। चलो जी M G C O three, ये तीनों चीज़ें आपस में मिलकर किस में कन्वर्ट हो गया जी, M G H C O three twice, यानी मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट में।
magnesium bicarbonate
किस में कन्वर्ट हो गए, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट में। अब ये तो था अगर मैग्नीशियम कार्बोनेट है, अगर कैल्शियम कार्बोनेट है तो फिर क्या बनेगा, देखें वही वाटर कहाँ से आया जी, ऊपर से आ रहा है, रास्ते से उसने एटमॉस्फेयर से क्या एब्जॉर्ब की, कार्बन डाइऑक्साइड। ज़मीन के बेड से उसको क्या मिली, कैल्शियम कार्बोनेट।
calcium carbonate
किस में कन्वर्ट हो गया जी वो, कैल्शियम बाइकार्बोनेट, यानी C A H C O three twice में।
calcium bicarbonate
इस अंदाज से अगर आप ये इस इक्वेशन को लिखेंगे आपको रट्टा नहीं लगाना पड़ेगा, वही स्टोरी है जैसे आप बता रहे हैं, टेलिंग अ स्टोरी कि जी ऊपर से क्या आया जी वाटर, रास्ते से क्या मिली जी कार्बन डाइऑक्साइड, और ज़मीन पे क्या मिली मैग्नीशियम कार्बोनेट, किस में कन्वर्ट हो गई। और ये इक्वेशन बैलेंस्ड है, आपको इसको बैलेंस करने की जरूरत भी नहीं है। तो बुक में ये चीज़ शायद पहले लिखी हुई है, उसके बाद ये लिखी हुई, उसके बाद वाटर लिखा। तो ये ज़रूरी नहीं होता कि आप रिएक्टेंट की ख़ास तरतीब के साथ चलिए, आपकी अपनी मर्ज़ी है, इससे आपका कोई मार्क्स वगैरह नहीं कट होंगे कि आप कहेंगे ये तो हमने जी वहाँ तो बुक में तो जी वाटर एंड में लिखा हुआ था हमने। हाँ ये ख्याल कीजिएगा रिएक्टेंट को प्रोडक्ट्स में नहीं शामिल करना, प्रोडक्ट्स को रिएक्टेंट में नहीं शामिल, बाकी यहाँ इनकी जो है तरतीब चेंज हो सकती है। अब कहते हैं दस रेन वाटर, ये जो बारिश का पानी है डिजॉल्व मैनी साल्ट्स, बहुत सारे साल्ट्स को अपने अंदर डिजॉल्व कर लेता है। कौन से वाले से साल्ट्स है जी, डाई वैलेंट कैटाइंस। डाई, डाई का मतलब होता है दो, वैलेंट यानी उसकी वैलेंसी, यानी कि जिनकी वैलेंसी क्या हो दो, और कैटाइन जिनके ऊपर कौन सा चार्ज हो, पॉजिटिव चार्ज हो। कैटाइन क्या होते हैं, जो अपने इलेक्ट्रॉन लूज कर दें, इलेक्ट्रॉन लूज करने से उनके ऊपर कौन सा चार्ज आता है, कोई एटम जब जैसे कैल्शियम है मैग्नीशियम है, अपने दो इलेक्ट्रॉन या एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दें तो उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है, पॉजिटिव चार्ज वाले को हम कैटाइन बोलते हैं। और डाइवेलेंट जिनका चार्ज क्या हो, टू हो, जैसे कैल्शियम है मैग्नीशियम है, इनके ऊपर देखें चार्ज कितना है, टू पॉजिटिव, टू पॉजिटिव, तो इनको हम डाइवेलेंट बोलेंगे। अगर वन हो तो मोनोवेलेंट, थ्री हो तो trivalent, tetravalent and so on. And anions भी जैसे क्लोराइड हैं, सल्फेट्स हैं, बाइकार्बोनेट्स हैं और कार्बोनेट्स हैं, ये जब पानी के अंदर डिज़ोल्व होते हैं तो ये वाटर में हार्डनेस क्रिएट करते हैं। तो वाटर, ये थे हमारे आज काजेज ऑफ हार्डनेस।
जी अब हम इसकी एग्जांपल को देखेंगे। फॉर एग्जांपल जिप्सम है। जिप्सम का फार्मूला क्या होता है? कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेटेड, यानी दो वाटर मॉलिक्यूल साथ होंगे। और दूसरी एग्जांपल क्या है जी? लाइमस्टोन, जैसे calcium carbonate. These salts make water hard. ये वाले जो साल्ट्स हैं लाइमस्टोन या जिप्सम वगैरह जब पानी के अंदर ऐड हो जाता है तो वो वाटर को क्या बना देते हैं? Hard. Gypsum is sparingly soluble in water. ये एक यहाँ छोटा सा शॉर्ट क्वेश्चन है कि जिप्सम जो है वो स्प्रिंगली, स्प्रिंगली सॉल्युबल का मतलब तो यानी थोड़ा सा हल हो जाता है, बहुत ज़्यादा नहीं, यानी कम हल हो जाता है इन वाटर। वाइल जबकि लाइमस्टोन जो है वो इनसॉल्युबल इन वाटर। लाइमस्टोन जो है वो नहीं, यानी चूने का पत्थर जिसको हम कहते हैं, वो नहीं डिजॉल्व होता है। However in the presence of carbon dioxide, लेकिन अगर उसमें हम कार्बन डाइऑक्साइड डाल दें तो small quantity of limestone is soluble in water इस केमिकल इक्वेशन के मुताबिक। ये देखें, ये कैल्शियम कार्बोनेट जो है हमारे पास लाइमस्टोन है, ठीक है जी। अगर वैसे ये पानी के अंदर डिजॉल्व नहीं होता, लेकिन अगर इसके साथ कार्बन डाइऑक्साइड डिजॉल्व हो जाए तो ये पानी के अंदर डिजॉल्व हो जाता है, यानी सॉल्युबल हो जाता है, और इसी वजह से वाटर की हार्डनेस होती है। Thank you जी। अब हम जो आज का टॉपिक है इसको बुक से स्टडी करते हैं। ये हमारे पास जो हमारी टेक्स्ट बुक है उसके पेज नंबर 141 पे दिया गया है। कुछ स्टूडेंट्स का ये कहना था कि सर पढ़ाने के बाद आप जो है ना बुक से भी थोड़ी सी स्टडी करवा दिया करें, उससे हमें जब इस टॉपिक को तैयार करते हैं तो याद करने में और उसको तैयार करने में आसानी हो जाती है। जी सबसे पहले डेफिनेशन है जी soft water. Soft water is that water which produces good lather with soap. Soft water वो होता है जो साबुन के साथ अच्छी झाग पैदा करता है। इसी तरह hard water is that water which does not produces lather with soap, जो कि पानी के साबुन के साथ पानी में झाग पैदा करता ही नहीं है या अच्छी पैदा नहीं करता। Causes of hardness in water, उसके काजेज क्या हैं जी? The rain water while coming down absorb, जब बारिश का पानी ऊपर से नीचे आता है अब्जॉर्ब कर लेता है जी carbon dioxide from the atmosphere. Atmosphere से क्या अब्जॉर्ब कर लेता है जी? Carbon dioxide. The water mixed with carbon dioxide, वो वाटर जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स होता है, when passes through the beds of soil, जब वो ज़मीन की तहों से गुजरता है, कन्वर्ट्स चेंज हो जाता है insoluble carbonates of calcium and magnesium, के कैल्शियम और मैग्नीशियम के इनसॉल्युबल साल्ट से into soluble bicarbonate, soluble bicarbonates में चेंज हो जाता है। इट मे डिजॉल्व क्लोराइड, ये अपने अंदर क्लोराइड, सल्फेट्स, कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड या सल्फेट्स भी एब्जॉर्ब कर लेता है। The the salts make the water hard, और यही साल्ट जो है वाटर को हार्ड बनाते हैं। इनको हमने इस केमिकल इक्वेशन से शो किया। Thus the rain water dissolve many salts, बहुत सारे साल्ट्स को अपने अंदर डिजॉल्व कर लेता है rain water of divalent cations. Divalent cation यानी जिनकी वैलेंसी दो, मिसाल के तौर पर जैसे मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, एंड एनाइंस यानी जिनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, जैसे क्लोराइड है, सल्फेट्स हैं, bicarbonates and carbonates. For example gypsum जो है एंड लाइमस्टोन, ये दो साल्ट हैं जो वाटर को इनसॉल्युबल बनाते हैं। These salts make the water hard.
Gypsum is sparingly soluble in water, कहता है जिप्सम जो है पानी में थोड़ी सी हल हो जाती है। While limestone is insoluble in water, limestone जो है वो पानी के अंदर हल नहीं होते। हाउएवर ताहम in the presence of carbon dioxide, carbon dioxide की मौजूदगी में a small quantity of limestone is soluble in water, तो एक छोटी सी मिकदार जो है, अ, किसकी भला, लाइमस्टोन की, वो सॉल्युबल हो जाती है किसकी प्रेजेंस में, कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंस में, according to the above chemical reaction, यानी इस केमिकल रिएक्शन के मुताबिक।
लाइमस्टोन।